मोदी सरकार के दूसरे कार्यकाल का अंतिम बजट सत्र 31 जनवरी यानी आज से शुरू हो रहा है। पहले राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू का अभिभाषण होगा। वहीं राष्ट्रपति मुर्मू नई संसद में पहली बार दोनों सदनों, लोकसभा और राज्यसभा के सदस्यों को संबोधित करेंगी। इस दौरान वह सरकार की उपलब्धियाँ भी गिनाएँगी। वहीं इसके बाद एक फरवरी को वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण अंतरिम बजट पेश करेंगी। सत्र शुरू होने से पहले मंगलवार को सर्वदलीय बैठक बुलाई गई, जिसमें केंद्रीय संसदीय कार्य मंत्री प्रहलाद जोशी ने जानकारी दी कि शीतकालीन सत्र में सस्पेंड हुए 146 विपक्षी सांसदों के निलंबन को रद्द कर दिया गया है। ये सभी सांसद आज से संसद की कार्यवाही में शामिल हो सकेंगे। बताने कि कल पेश होने वाले अंतरिम बजट में सरकार लोकसभा चुनाव के मद्देनजर किसानों को बड़ी राहत दे सकती है। वहीं पीएम किसान सम्मान निधि योजना की राशि 6000 से बढ़ाकर 9000 करने के लिए अंतरिम बजट में राशि का प्रावधान किया जाएगा।